हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे एक नए वीडियो के अंदर। एंड यहाँ पे हम आपके लेके एक इम्पोर्टेंट अपडेट जो रहने वाला है हमारा बीएड के रिलेटेड। जो भी बच्चे जिन्होंने अप्लाई करा था टू ईयर बीएड प्रोग्राम के लिए distance mode university of Kashmir में, ठीक है, तो उनके लिए एक इम्पोर्टेंट नोटिस आया हुआ है, that is a counselling notice, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि सीट्स वेकेंट रहने के कारण बच्चों को बुलाया गया है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ सीट्स, ठीक है, जो कि वेकेंट रह गई हैं क्योंकि बच्चों ने एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ पूरी नहीं करी है जो बच्चे सिलेक्टेड हुए थे। अब क्या हुआ है कि बहुत सारी सीट्स रह गई हैं, ठीक है, तो इसलिए इन्होंने क्या करा है, Counselling के लिए बुलाया गया है बच्चों को, और वही बच्चे जो है वो Counselling के लिए जाएंगे, ठीक है, जिनका यहाँ पे नीचे दिया हुआ है कि कितने परसेंटेज तक जाएंगे वो हम आपको बताएंगे अभी। और उसके बाद लिखा हुआ है यहाँ पे कि आपका जो Counselling है ये होगा फोर्टीन अप्रैल को, ठीक है, सुबह दस बजे लेके शाम के तीन बजे तक, ठीक है। और ये होगा हमारा यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में। अब इसमें ये होगा कि देखो कुछ बच्चे होंगे जो हमारे आउट ऑफ स्टेट होंगे, ये जम्मू चैप्टर या लेह या करगिल, तो वो सोच रहे होंगे कि हमें भी क्या कश्मीर आना पड़ेगा, तो आपको कश्मीर नहीं आना है, ठीक है, वो हम आपको सभी बताएंगे कि क्या क्या करना है। देखो यहाँ पे उसके बाद क्या हो गया कि बहुत सारी सीट्स वेकेंट रह गई हैं। Only those candidates only those candidates are eligible to appear in the counselling session जिन्होंने रिक्वायर्ड क्वालिफाइंग जो भी एग्जामिनेशन है वो पास किया हुआ है और जो परसेंटेज जो है वो ऑब्टेन की है जितना यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है। पहले मैं आपको परसेंटेज ही दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे कश्मीर चैप्टर में ओ एम का जो फिर से बुलाया है इन्होंने सेवेंटी से लेके sixty nine point five zero तक, ठीक है, जिन बच्चों के इसके बीच में नंबर लाई कर रहे हैं या sixty nine point five zero भी है तो वो भी जाएंगे। आर बी ए का देखो यहाँ पे sixty six point four three से लेके sixty five point seven zero, जिन बच्चों का इसके बीच में लाई कर रहा है, ठीक है, या जिनका sixty five point seven zero है वो भी जाएंगे। डब्ल्यू यू पी वाले forty seven point seven eight से लेके forty five point one seven, तो ये तो आ जाएगा कश्मीर का। इसी प्रकार से जम्मू चैप्टर का देख लो जिनका है seventy six point four two से लेके seventy four point seven seven. R B A का देख लो यहाँ पे seventy four point zero nine से लेके seventy three point five two. S C का देख लो यहाँ पे seventy one point five eight से लेके सेवेंटी पॉइंट फोर एट। तो एस टी का भी देख लो इसी प्रकार से seventy two point nine two से लेके sixty nine point seven nine. A L C का देख लो यहाँ पे सेवेंटी पॉइंट फोर जीरो से लेके सेवेंटी पॉइंट टू फोर। और ई डब्ल्यू एस का देख लो यहाँ पे fifty eight point seven five से लेके four forty six point nine two. O S J वाले बच्चे देख लो यहाँ पे seventy five point four zero से लेके seventy three point one five. अब करगिल वाले देख लो यहाँ पे seventy one point one zero से लेके seventy one point zero three और लेह चैप्टर वाले सेवेंटी से लेके sixty nine point nine three. जिन बच्चों का ये लास्ट वाला भी अगर है ना, जैसे किसी का seventy three point five two है तो वो भी आएगा, ठीक है। अब इनको आना नहीं है, सिर्फ कश्मीर वालों को आना है। क्या करना है, कश्मीर चैप्टर वालों को। देखो यहाँ पे लिख रखा है, क्या लिख रखा है, सामने लिख रखा है, देखो यहाँ पे उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है कि जिन बच्चों का पहले सिलेक्शन हो चुका है ना, ठीक है, सिलेक्शन लिस्ट के अंदर जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड के अंदर, तो वो नहीं आएंगे, वो फॉरफिट है, मतलब अपना जो चांस था एडमिशन का वो लूज हो चुका है उनका, वो नहीं आएंगे, ठीक है। यहाँ पे जिनका मेंशन कर रखा है परसेंटेज नीचे वही आएंगे। अब देखो यहाँ पे जो कश्मीर चैप्टर से बिलोंग कर रहे हैं बच्चे, ध्यान से सुनना, उनको क्या करना है, Counselling form डाउनलोड करना है, मैं अभी बताऊंगा आपको, और आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक भी मिल जाएगा, डायरेक्टली फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो आप वहाँ से, यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में इसी वीडियो के वहाँ पे आपको मिल जाएगा। आपको क्या करना है, Counselling form डाउनलोड करना है, उसको फिल करना है, ठीक है। और फिर उसके बाद आपको जो भी आपके ग्रेजुएशन के मार्क्स सर्टिफिकेट हैं वो उसके साथ अटैच करने हैं, और फिर Counselling के लिए आपको जाना है कहाँ पे, kashmiruniversity में, ठीक है, क्योंकि कश्मीर वाले जा सकते हैं, पास है। तो यहाँ पे दे रखा है fourteen April two thousand twenty four up to three P M, यानी शाम के तीन बजे तक। अब फर्दर मोर जो बच्चे हमारे जम्मू चैप्टर से हैं, very very important है, जम्मू चैप्टर वाले, ओ एस जे वाले, लेह चैप्टर, करगिल चैप्टर, अब इनको कहीं नहीं जाना है। क्या करना है, इनको कहीं नहीं जाना है। आपको क्या करना है, सिर्फ Counselling फॉर्म जो है उसको डाउनलोड करना है, ठीक है, वेबसाइट से, वेबसाइट से कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में देख लो, लिंक मिल जाएगा आपको, डायरेक्टली टैप करो, आपको Pdf मिल जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, सारी की सारी डिटेल्स उस पर फिल करनी है, और डिटेल फिल करने के बाद आपको क्या करना है, ग्रेजुएशन के मार्क्स कार्ड के फ़ोटो लेनी है और एक सिंगल Pdf बनानी है, ठीक है, और उस Pdf को आपको शेयर करना है इस मेल पे, ठीक है। आपको नहीं जाना है, आपको फिजिकली प्रेजेंट नहीं होना है वहाँ पे, ठीक है। तो ये था, और कश्मीर वाले जाएंगे जिनका कश्मीर चैप्टर है, ठीक है, तो ये था। उसके बाद देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ दे रखी है, लिख रखा है कि जो बच्चे जिनका अर्लियर सिलेक्शन हो चुका है, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड लिस्ट के अंदर, ठीक है, और वो एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ उन्होंने पूरी नहीं करी, ध्यान से सुनो, एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ पूरी नहीं करी, तो उनका जो राइट ऑफ एडमिशन है वो फॉरफिट, यानी वो लूज़ कर चुके हैं, तो अभी वो एलिजिबल नहीं होंगे Counselling सेशन में अपेयर होने के लिए, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वो एलिजिबल नहीं है। जैसे कोई बच्चा था एट्टी परसेंट बेशक उसके थे, पहली लिस्ट में उसका नाम आया, लेकिन उसने एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ नहीं पूरी करी, नहीं भरा, फिल फॉर्म नहीं करा, तो अब वो नहीं आएगा इस Counselling में, एलिजिबल नहीं होगा वो। लेकिन जिनका नाम नहीं था पहले वो जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे अभी हम आपको बता देंगे, ये तो था कंप्लीट, ठीक है, फॉर्मेलिटीज़ क्या क्या करनी है आपको, कुछ नहीं है इसमें, सिंपल है, ठीक है, साधारण है, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे ये आपको फॉर्म, ठीक है, इसका आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, सिंपली डिस्क्रिप्शन में इसका आप लिंक जो है वो टैप करोगे तो आपको ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो ये है हमारा Counselling फॉर्म, ठीक है, ये आपको जो है वो फॉर्म फिल करना है, ठीक है। जो भी बच्चे हमारे, चाहे वो कश्मीर चैप्टर से हो, जम्मू से हो, ओ एस जे वाले, लेह, करगिल, उनको ये अपना यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म नंबर लिखना है, नेम क्या है आपका वो लिखना है आपको, पेरेंटेज यानी पापा का नाम लिखना है आपको, एड्रेस लिखोगे आप कंप्लीट जो भी आपने फॉर्म पे लिखा है, चैप्टर कौन सा है वो लिखोगे, ले वाले ले लिखेंगे, करगिल वाले करगिल और जम्मू वाले जम्मू लिखेंगे और हमारे ओएसजे वाले ओएसजे ही लिखेंगे यहाँ पे, तो उनका भी जम्मू चैप्टर ही आएगा, ठीक है। तो ब्रैकेट के अंदर जम्मू चैप्टर लिख लेना और पीछे ओएसजे लिख लेना, जो बाहर वाले हैं अदर स्टेट वाले। कैटेगरी जो भी आपका है वो यहाँ पे मेंशन करोगे आप। ग्रेजुएशन मार्क्स परसेंटेज कितने आपका वो यहाँ पे लिखोगे, ठीक है। और इसको गलत मत फिल करना, फ़ोन नंबर और मोबाइल नंबर आप यहाँ पे लिखोगे और आपके लास्ट में यहाँ पे सिग्नेचर हो जाएंगे। फिर आपको क्या करना है, जैसे मैंने बताया, अगेन हम आपको बता देते हैं एक शॉर्ट के अंदर, कश्मीर चैप्टर वाले बच्चे खुद जाएंगे, ठीक है, ये फॉर्म लेकर डीडी में वहाँ पे Counselling के लिए। और जो बाकी बच्चे हैं हमारे, ठीक है, जम्मू चैप्टर, ओएसजे वाले, लेह चैप्टर और करगिल चैप्टर, इनको क्या करना है, इस फॉर्म को फिल करना है, ठीक है। और इसी फॉर्म का जो है वो फिल करने के बाद आपको फ़ोटो लेना है, फिर इसके साथ आपको मार्क्स कार्ड अटैच करनी है, Pdf बना के एक सिंगल Pdf बनानी है और उसको मेल कर देना है, ठीक है। मेल दे रखा है आपको, मैंने बता दिया। तो ये सिंपल प्रोसेस है, ठीक है, इसको कंप्लीट करो, ठीक है। सो दैट्स इट। और फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप ज़रूर पूछिएगा, ठीक है, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। सो आज के लिए इतना ही, जुड़े रहिए हमारे साथ, ठीक है। कोई भी अपडेट आता है तो हम आप तक जल्दी पहुंचा देंगे। और फिर भी अगर कोई डाउट रहता है, क्वेरी आपकी, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा। So bye bye and have a good day.